चलिए अब बढ़ते हैं उत्तर प्रजिश की तरफ जहां से एक बड़ी खबर आ रही है दानिश अली जो हैं कॉंग्रिस जॉइन करने वाले हैं यह बड़ी खबर है बीएसपी से निश्कासित हो चुके हैं दानिश अली और उसके बाद शनिवार को यानि कल वो कॉंग्रिस का दामन थामेंगे अमरोहा सीट से उनके लोकसबा चुनाव लड़ने की भी अटकले तेज हैं कॉंग्रिस के टिकेट पर दानिश अली अमरोहा से चुनाव लड़ सकते हैं तो ये बड़ी खबर इस वक्त की ये है कि बहुजन समाज पार्टी से दिसंबर 2023 में निशकासित होने वाले अमरोहा के सांसद दानिश अली शनिवार को कॉंग्रिस में शामिल हो सकते हैं वो राहूल गांधी की अगवाई वाली भारत जोडो न्यायात्रा के दोरान अपचारिक रूप से पार्टी में शामिल होंगे आपको यादि होगा कुछ दिनों पहले जब संसद में उनके खिलाफ बीजेपी के संसद में आपत्ती जनक टिपनी की थी उसके बाद खुब बवाल मचा था और सैधान्तिक रूप से कॉंग्रिस का साथ दानिश अली को मिला था उसके बाद राहूल गांधी से दानिश अली की मुलाकात हुई और उसके बाद उत्तर पदेश कॉंग्रिस के अध्यक्ष अजैराय भी उन से मिले थे दोनों ने भरोसा जाताया था कि आप चिंता मत कीजिए आपको 2024 में कॉंग्रिस टिकट देगी और अभी तक यही खबरे हैं कि कॉंग्रिस में शामिल होने जा रहे है दानिश अली और उपचारिक रूप से शनिवार को जब वो शामिल होंगे तो जो पहली लिस्ट कॉंग्रिस की आएगी प्रत्याशियों की उसमें अम्रोहा से दानिश अली का नाम हो सकता है चौबिस तारिक को श्री राहूल गांधी का अम्रोहा की जनता हाथ खोल करके स्वागत करेगी उनकी उस भारत जोडो न्याय यात्रा में अम्रोहा की जनता शामिल होगी अम्रोहा की जनता का एक चुने हुए प्रतिनिधी के रूप में मैं स्वेम उस यात्रा में शामिल हूँ